कि पहले तो मैं एक इस परश्ट करना चाहूंगा कि कर्मिशन की गाइडलेंग्स में बड़ा सपरश्ट है कि जो कोई भी कैंडिटेट्स के जो रेप्रिजेंटेटिव्स हैं वो जो स्ट्रॉंग रूम के बाहर जो थ्री टियर कॉर्डन है उसका जो सबसे आउटर वाला कॉ यह बड़ी सपस्ट इंस्ट्रक्शन से और हमारे को भी यह एक्षिन मेशनरी को भी इन्स्ट्रक्शन से कि उनको फेस्लिटेट करना है उनको जगह प्रवाइड करनी है जिसकि वहाँ पर वो बैट सकें अपने क्यांप लगा सकें इसमें कोई नई बात नहीं है और जहां जहां तक उनको और उनको साथ ही साथ जो है वो टेलिविशन की फैसिलिटी भी दी जाती है वहां से ऐसी जगह वो बैठ सकते हैं जहां से वो डिस्टन से ही आउटर पेरिमेटर से स्ट्रांग रूम को देख सकें और लेकिन अगर वो नई भी देख पा रहे है तो अप्रोप करेंट आए थी उस हमने सभी डी ओस को पीसी को पावड कर दी है कि जो भी कमिशन के इंस्ट्रक्शन से उससे कंप्लाइंस जाए उस उनेशित की जाए जैसा मैंने बताया कि इंस्ट्रक्शन से कहती है कि जो आउटर पेरिमेटर है यानि सबसे पहले एक इनर कॉर्डन होत इस दिस्ट्रिक्ट फोर्स रहती है इसके एक्जेगटर फोर्स रहती ही और उसके बाहर जो है वो क्यांप कर सकते हैं सब्सक्राइब लिए